नमस्कार दोस्तों सो आगर आप सभी का तेकिर आज यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वान प्लास की डिवाइस में नो सिम कार्ट एरर प्रावलिम सॉल्फ कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों अगर यहाँ पर अपने सिम भर दिया है अपने मुबाइल पर उसके बावज़त दोस्तों आपको यहाँ पर नो सिम कार्ट करके एरर डिखाई देते हैं तो आप कैसे इस problem को solve कर सकते है आज के इस video पर दोस्तों मैं आपको यही बताने वाला हूँ ठीक है तो आपको अगर problem solve करना है तो वीडियो को अंतक देखना है जो भी दोस्तों यहाँ पे solution होगा उसको follow करना है आपका problem solve हो जाएगा वीडियो शुरू करने से पहले make sure channel को subscribe करते हुए bell icon को click करें अगर आप online पेसा कामाना चाते है तो दोस्तों वीडियो description पर आपको link मिल जाएगा किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं यहाँ पर दोस्तों जो SIM card error का problem आ रहा है ठीक है उसको fix करने के लिए आप सबसे पहले mobile को restart कीजिए restart करने के बाद अगर ठीक हो जाते हैं तो अच्छी बाद है अगर कुछ भी नहीं होगा तो आपको SIM जो है उसको eject करके insert करना है ठीक है आपको SIM जो है mobile के बाहर निकाल देना है और उसके बाद उसको दुबारा से रिंसर्ट करना है और उसके बाद दोस्तों दुबारा से चेक करके देखे problem solve हो चुका होगा क्योंकि दोस्तों यह जो process है हमेशा काम करते हैं तो आप यह try करके देख सकते हैं अगर इससे problem solve हो जाता है तो ठीक है अगर इससे भी नहीं हो रहा है तो जाएए अपने mobile के setting पर उसके बाद stroll down करे सिस्टेम पर क्लिक कीजिए reset option पर जाएए reset wifi mobile and bluetooth पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपको reset setting पर क्लिक करके mobile का pattern भड़ देना है उसके बाद आपका जो यहाँ पर network setting है reset हो जाएगा उसके बाद चेक करके देखे अगर problem solve हो जाता है तो ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो दोस्तो आप जाएए अपने mobile के wifi नेट्रोक उसके बाद flight mode को enable कीजिए इनिवल करने के बाद दोस्तों आपको wait करना है एक minute उसके बाद बंद करना है और चेक करके देखना है problem solve हो चुका होगा अगर problem solve हो जाता है तो ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो sim and network पर जाके आपको network यहाँ पर switch करना है किपटे है तो यहाँ पर network को switch करने के कोशिश करें अगर switch हो जाते हैं तो आपको network male पी सकते हैं अगर आप इस तरहें के से तो अब automatic network use कर सकते हैं तो यह सारे जो solution हों और सो आप यहाँ फॉलो कर सकते हैं यहाँ पर दोस्तो 9 sim cut क्यों शो होते हैं मैं आपको वता रहता हु क्यों होते हैं क्योंकि दोस्तो जब हमारा phone यहाँ पर काफी दिन से अगर restart नहीं हुआ फोन को switch off नहीं किया फोन को update नहीं किया फोन को अच्छे से maintain नहीं कर रहे तो दोस्तो यह problem होते हैं ठीक है तो यह reason के वज़द से आपको problem हो रहा है तो यहाँ पर दोस्तो make sure आपका software update रहे उसके लिए आपको system पर जाके यहाँ पर system update पर check करना है software update डिखाई ज़र है software को update कीजिए उसके बाद check करके देखे problem solve हो जागा लेकिन दोस्तों मान लीजिए अभी भी आपको problem हो रहा है तो हो सकते सीम में भी problem हो तो सीम को दूसरे mobile पर भर के देखे अगर दूसरे mobile पर काम कर रहा है यानि कि दोस्तों आपके SIM slot में problem हो सकते हैं उसको confirm करने के लिए आपको दूसरा SIM जो है उस slot में भरना होगा अगर काम कर रहा है ठीक है दूसरा SIM आपके mobile पर तो आपका SIM slot खरब नहीं होगा है ठीक है उस SIM पर ही कुछ problem हो सकते हैं अच्छे से एक बार आप re-enter कीजिए ठीक है अच्छे से SIM कार्ट को उस SIM ट्रे में भर देना है और उसके बाद एट करना है सही तरीके से और problem सौफ हो जाएगा मान लेज़े दोस्तों दूसरे SIM भी आपके mobile पर काम नहीं कर रहा है तो definitely SIM slot खराब है लेकिन अगर यहाँ पर ऐसा हो रहा है कि आपके mobile पर SIM काम कर रहा है तो कुछ और problem हो सकते हैं या फिर दोस्तों मान लेज़े आपका SIM जो है किसी दूसरे device में भी काम नहीं कर रहा है तो वो SIM ही खराब है तो उसके लिए दोस्तों आप किसी भी network operator को call करके पूछ सकते हैं मान लेज़े आप एरटल SIM यूज करते हैं तो आप किसी भी दूसरे एरटल SIM से network operator को contact करके बात कर सकते हैं कि आपके SIM पर हुआ किया है तो आप यह सारे procedures फॉलो कर सकते हैं इस problem को solve करने के लिए तो आज के लिए दोस्तों बस इतना है उम्मिद करते हैं आपको यह video पसने होगा thanks for watching